देख रहे हैं अपन gopalganj सिवान में हूँ अशफाक सिद्दीकी। नेट की दुनिया से थोड़ा बाहर आए हैं और बाहर आए हैं इस धरती पर। अभी हम मौजूद है सिवान के गोरियाकोठी प्रखंड के हयातपुर में, जहां एक मंदिर है और मेरे पीछे देख रहे हैं ये सब मुस्लिम बहुमूल्य संख्या ये घर है, यानी इस पूरा इस गांव में मुस्लिम लोग ही रहते हैं। और हम इस मस्जिद मंदिर को दिखाना चाहते हैं कि यहाँ से कहीं ना कहीं अनेकता में एकता होने की पहचान है। ये इस इस मंदिर का ये एक बंटवारा है। अगर इस मंदिर के अगर पीछे जाएंगे तो ईदगाह है जिसमें ईद और बकरीद का नमाज अदा की जाती है, और सामने आएंगे तो एक मस्जिद है जहां पांच वक्त नमाज पढ़ी जाती है। ये मुस्लिम संघ गांव है, यहाँ पे एक भी घर हिंदुओं का नहीं है, फिर भी ये मंदिर कई वर्षों से यहीं पे खड़ी है और इसमें पूजा भी होती है। यहाँ के पुजारी हमारे साथ हैं, हम इनसे जानना चाहेंगे कि आखिर इतना मुस्लिम क्षेत्र में एक मंदिर होना, क्या कहेंगे इस पे?
एक बहुत खूबी का बात है यहाँ पर कि महो मुस्लिम के मुस्लिम बहुल गांव में जंगली बाबा का मंदिर है और यहाँ पर पूरा बगल के बहुत दूर दूर के हिंदू लोग पूजा करने के लिए आते हैं। माँ बहनें आती हैं, रात में भी आती हैं, लेकिन पूजा में आज तक ऐसे हमारा उम्र भी पैंसठ प्लस हो चुका है, लेकिन पूजा में आज तक हमने नहीं सुना है, पहले भी और आज भी, कि किसी तरह के यहाँ पर हंगामा हुआ है, किसी तरह का दिक्कत हुआ है।
कहाँ तक सच्चाई है कि यहाँ के स्थानीय ग्रामीण अगर इसमें पूजा होता है, महायज्ञ होता है या कोई भी इसमें, यहाँ तक इस मंदिर के कमेटी यहाँ के मुस्लिम ही है, क्या कहेंगे इस पे?
जी, ये हाँ, एक भाईचारे का मिसाल है, चूँकि यहाँ पर महारुद्र यज्ञ भी हुआ था और इन्हीं लोगों के सहयोग से हुआ था और इस कमेटी में यहाँ के मुस्लिम लोग भी थे, हिंदू भी थे और एक भाईचारा का मिसाल कायम करके यहाँ महारुद्र यज्ञ हुआ, जो आसान नहीं था कि हो पाएगा यहाँ पर, लेकिन इन्हीं लोगों के सहयोग से महारुद्र यज्ञ यहाँ पर हुआ।
का महारुद्र यज्ञ यज्ञ हुआ वो भी मुस्लिम के सहयोग से और मुस्लिम इसमें साथ थे। हम बताना ये चाहते हैं कि अगर इंटरनेट टीवी के दुनिया से बाहर आएंगे तो कहीं खूबसूरत नज़ारा, अनेकता में एकता होने की प्रति पहचान ये हयातपुर भी दे रहा है। यहाँ पे ग्रामीण लोगों हैं, इन, इनसे भी हम जानना चाहेंगे आखिर पाँच वक्त जब नमाज सामने होता है और पीछे ईदगाह की नमाज होती है तो क्या क्या इन लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम सफ़ी अहमद सिद्दीकी है।
हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि सामने मस्जिद है और पीछे ईदगाह, ईदगाह तो एक साल में एक बार होता होगा, लेकिन मस्जिद में पांच वक्त नमाज होती है, तो इससे कोई आपको प्रॉब्लम?
एक बार एक बार पढ़ा जाता है। हाँ। हमको कोई प्रॉब्लम नहीं, जब अठजाम होता है तो उसका लाउड स्पीकर है, थोड़ा सा आदमी मध्यम करता है तो आदमी सब इसमें हो जाता है, अगर टाइट करेगा तो ठीक नहीं लगता है। बाकी
कहीं ना कहीं ये 24 घंटा जो अठजाम होता है आपको थोड़ा परेशानी झेलना होता है, लेकिन फिर भी आप लोग इसको इसके साथ है। आप आप मेंबर भी है इनका,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। हम मेंबर हैं, हम भी मेंबर हैं इसमें का।
यानी इसमें कुछ होता है लेन देन हिसाब किताब सब आप रखते हैं हाँ।
ना वो नहीं रखते हैं हम, वो नहीं मिलता है हमको, वो लोग अपना समझ लेता है।
हम ये आपसे जानना चाहेंगे, पुजारी बाबा से ज्यादा आप ही बताएंगे, जंगली बाबा आखिर नाम क्यों पड़ा?
जंगली बाबा हमारे ही गांव का है, हमारे ही हैं, हमारे हमारे आंगन में है, है तो हम ही देख रेख करेंगे इसका। दूसरे दूसरे गांव का थोड़े आएगा, चौबीस घंटे यहाँ थोड़े कोई रुकता है।
आपसे आपसे हम ये भी जानना चाहेंगे कि यहाँ पे हम अभी आए थे तो दर्शकों को बताते चले, जब हम आए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगा हुआ था श्रद्धालुओं का, और अभी वो लोग चले गए हैं। जब वो लोग आते हैं, अगर कोई ना कोई परेशानी जैसे कि बाथरूम कहीं जाना पड़ता है या पानी की ज़रूरत पड़े, उसमें आप लोग का योगदान क्या है?
मेरा कल है ये है, उधर कल है, पाइप स्टार्ट करवा देंगे, बाथरूम दे देंगे। भाई किसी का माँ बेटी बहन है तो वो अपना कायदे से बाथरूम भी चले जाएगी।
चाचा, एक और संदेश आप इस इन दर्शकों के साथ साथ भारत को दें कि जो आज टीवी पे चलता है हिंदू मुस्लिम, जो राजनीति करते हैं हिंदू मुस्लिम, उस पर दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
एकता का संदेश देंगे हम लोग।
कहीं ना कहीं आपके गांव पे गर्व है कि हाँ हम एकता के संदेश दे रहे हैं।
बिल्कुल सही बात है, ये मेरा गांव ऐसा है, समय गाँव, हिंदू हो या मुस्लिम हो, चाहे सिख हो चाहे ईसाई हो, हमारे गांव में इस तरह के पूर्वज बनवा के गए हैं कि सब किसी को यहाँ झुकना है तो झुकना है।
दर्शकों, हम आपको बताते चले, काफ़ी दिन पहले यानी कुछ ही दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें हिंदू परिवार में, हिंदू गांव में एक मुस्लिम एक मस्जिद था और उस मस्जिद में वही लोग देख रेख करते थे, यहाँ तक कि उसमें अजान भी माइक से, मेमोरी से वही लोग देते थे। उसके बाद ये नया हमको दिखाई दिया तो हमने gopalganj से चल के इस हयातपुर के धरती में आया है, आकर और ये संदेश देना चाहते हैं कि अनेकता में एकता होने की पहचान इससे बड़ी और कुछ हो नहीं सकती। हम बाबा से जानेंगे, बाबा आखिर जंगली बाबा नाम क्यों पड़ा?
जी, पहले हम लोग पुराने ज़माने में पूर्व लोग बता रहे थे कि पहले जंगल था।
ये सब जंगल था।
जी, जंगल था और इसी में बाबा उत्पत्ति हुए। उत्पत्ति
बाबा कहाँ के रहने वाले थे?
बाबा कहाँ के रहने वाले? बाबा यहीं पर उत्पन्न हुए, यहीं से उत्पन्न हुए हैं।
यहीं से।
पुराने लोग बता रहे हैं कि इसमें वो जंगल था और गाछ वाछ था, गाछ कट रहा था, अगर गाछ के शोर से निकल गए बाबा, इसीलिए इनका नाम जंगली बाबा पड़ गया।
तो एक चीज, अच्छा एक चीज, आप स्थानीय हैं कि कहीं बाहर से आए हैं?
जी, बगल के बगल के गांव के बगल के गांव के हैं।
बगले के हैं। आखिर हम ये आपसे जानना चाहते हैं कि यहाँ हिंदू परिवार एक भी नहीं है, क्यों?
तो पहले ही से ऐसा बस्ती है यहाँ का।
यानी पहले से यहाँ पे मुस्लिम परिवार होते भी इसको देख रेख मुस्लिम समाज के लोग करते हैं।
जी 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 जी।
इससे खुशी की बात और बड़ी बात और कुछ हो नहीं सकती है। दर्शकों, आप सामने देख सकते हैं कि ईदगाह है और सामने इधर पीछे में ईदगाह है और ये जो ज़मीन है सब मुस्लिम समुदाय की है आसपास में, और वहाँ पे एक ये मंदिर है। यहाँ पे एक बाबा हैं, चलिए हम उन बाबा को देखते हैं क्योंकि वहाँ के रख रखाव देख रेख वही करते हैं। हम उनसे दो शब्द लेते हैं और जानते हैं उनका इस पर क्या राय है। ये बाबा हैं, यहाँ पे हमेशा रहते हैं और इसका रेख रखाव और साफ सफाई यहाँ पे हर चीज़ यही करते हैं। बाबा, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि जो लोग यहाँ पे आते हैं आपके यहाँ, उनको कोई परेशानी या आपको कोई परेशानी यहाँ स्थानीय लोगों के अनुसार हुआ है?
कोई परेशानी नहीं हुआ है।
क्या कहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे दर्शकों को, जबकि अभी माहौल बाहरी अगर देखेंगे हिंदू मुस्लिम का है, वैसे यहाँ कुछ हमें दिख नहीं रहा है। बाबा भी खुलेआम बोले हैं, स्थानीय लोगों ने खुलेआम बोले हैं, आप इस पर क्या संदेश देना चाहेंगे?
एकदम शांतिपूर्वक यहाँ पूजा होता है सारे जनता जाते हैं।
कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए जो राजनीति हिंदू मुस्लिम पे करते हैं, उन लोगों के लिए यहाँ के हयातपुर गांव तमाचा दे रहा है।